Friends, welcome to my channel. और आज की वीडियो में हम Community health nursing का nursing care plan देखेंगे। जो Community health nursing का सब्जेक्ट होता है उसका फॉर्मेट जो होता है थोड़ा डिफरेंट होता है, तो या तो आप ये हमारा फॉर्मेट फॉलो कर लीजिए और अगर आपके टीचर्स ने कोई फॉर्मेट प्रोवाइड किया है तो वैसा ही आपको बनाना है। और हमारा जो टॉपिक है पेशेंट का डायग्नोस है वो है peptic ulcer और ncp है Community health nursing का, लेकिन आपको ये वाला ncp हेल्प करेगा मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग का ncp बनाने में भी। इसका जो पीडीएफ है मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगी। अभी आप इसको सिर्फ समझने की कोशिश करना कि कैसे हमने बनाया है। तो पेशेंट का जर्नल इन्फॉर्मेशन हमने सबसे पहले लिखा है, क्योंकि ये कम्युनिटी एरिया की पोस्टिंग लगती है इसलिए हाउस नंबर, विलेज का नाम, सीएचसी आपको लिखना होता है। सीएचसी नहीं है वहाँ पे, सब सेंटर है, कोई पीएचसी है तो वो आप लिख लेना। तो विलेज पयाल है और सीएचसी भी पयाल है, तो ये पंजाब में होता है। उसके बाद हेड ऑफ द फैमिली का नाम आप लिख लेना, फिर कितना मेंबर्स हैं घर पे, रिलीजन, कास्ट, मदर टंग क्या होता है कि जो लोकल लैंग्वेज जो बोल रहे हैं वो आपको लिखना है। जैसे पंजाबी बोलते हैं, कोई पंजाब पहाड़ी है, कश्मीरी है, ठीक है। डायग्नोस पेशेंट का है peptic ulcer. तो इतना क्लियर हो गया आपको, क्योंकि हमने इसमें ऐसे लिखा है, पेशेंट का नाम नहीं लिखा है, क्योंकि हम कम्युनिटी पोस्टिंग में क्या होता है कि पूरे हाउस पे ही फोकस होता है हमारा। कम्युनिटी में एक घर हमको मिल जाता है जो कि हम पूरा उसका डाटा लेते हैं और वो सब उसका स्टडी भी बनाते हैं, उस पर ncp भी बनाते हैं। और वहाँ पर अगर आपको कोई सिक पेशेंट मिल जाता है, कोई सिक है घर में, तो उसका, उसकी जो बीमारी है उस पर आप ncp बना लेना। जैसे कईयों को हाइपरटेंशन होता है, किसी को अस्थमा है, किसी को डायबिटीज़ है, तो ऐसी कॉमन प्रॉब्लम्स होती ही हैं, कम्युनिटी में भी होती है। अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम आजकल हर किसी को हो जाती है। फिर हम डेमोग्राफिक करैक्टरिस्टिक्स में फैमिली मेम्बर्स के नेम लिख लेंगे, ठीक है। जो भी हेड ऑफ द फैमिली है उनका क्या क्या रिलेशन है सभी मेंबर्स के साथ में। फिर एजुकेशन, ऑक्यूपेशन, इसमें आप मैरिटल स्टेटस या फिर हेल्थ स्टेटस भी लिख सकते हो। फैमिली ट्री बहुत आसान चीज़ है, ये आप बना लेना, ठीक है। पेशेंट को आपको थोड़ा सा अलग रिप्रेजेंट करना है और बाकी सबका फीमेल मेल कौन है वो बताना है। उसके बाद एनवायरनमेंट कंडीशन, ये कम्युनिटी के ncp में लिखना होता है कि क्या उनकी हाउस कंडीशन है, क्योंकि आप वहाँ पर खुद जाओगे, ऑब्जर्व करोगे, देखोगे तो आपको खुद ही दिख जाएगा कि हाँ उनका तो पक्का घर है, सीमेंट का है। किसी किसी का कच्चा घर भी होता है, ठीक है, लकड़ी का घर होता है किसी का, तो वैसे करके आपको लिख लेना है पक्का हाउस, कच्चा हाउस। फिर ऑनरशिप की, किराए पे रहते हैं वो, रेंट पे हैं या फिर उनका अपना हाउस है, तो it is their own house. Number of rooms बताने हैं आपको, वेंटिलेशन का क्या सोर्स है, खिड़कियां दरवाजे हैं या फिर नहीं हैं, ठीक है।
लाइट का सोर्स क्या है, तो जैसे किसी के घर में लाइट ही नहीं होती है तो वो लैंप वगैरह लगाते हैं, वो आपको देखना है कि कैसे वो मैनेज कर रहे हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी प्रेजेंट है उनके यहाँ पे। वाटर सप्लाई कैसी है, तो water supply is by tap. कुछ लोग होते हैं बाहर से पानी भरते हैं, कुछ लोग हैंडपम्प से भरते हैं, पानी ही नहीं होता घर पे टैप वगैरह, तो वो सब आप लिखोगे इसमें। किचन की कंडीशन कैसी है, कमरे में ही किचन बनाया हुआ है या फिर सेपरेट है, तो they are having separate kitchen. उसके बाद डिस्पोजल ऑफ वेस्ट, कूड़े कचरे का डिस्पोजल कैसे वो फेंक रहे हैं, उसको क्या कर रहे हैं कूड़े का, वो उसको फेंक देते हैं या फिर जला देते हैं या दबा देते हैं, वो हम इसमें लिखते हैं। फिर सीवेज का भी आपको बताना है कि उनका क्या सुविधा है बाथरूम लैट्रिन की, तो दे यूज़ लैट्रिन। उसके बाद <coughs> sorry, presence of domestic animal यानी घरेलू जानवर उनके हैं या फिर नहीं, पालतू जानवर होते हैं, गाय भैंस बकरी गाँव वाले पालते हैं, तो इट इज़ हाँ in their house presence of domestic animal, ये लिख लिया हमने उनके घर में क्योंकि पालतू जानवर उनके हैं। स्ट्रे डॉग क्या होता है, जो आवारा कुत्ते होते हैं वो प्रेजेंट वहाँ पर हैं या फिर नहीं है। ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन में क्या आएगा कि उनका ट्रांसपोर्ट का क्या माध्यम है, क्या मीडिया है, तो वो बस यूज़ कर रहे हैं। और they have TV, radio and mobile phones as a channel of communication. तो आजकल तो कम्युनिकेशन का सभी का यही मीडिया है, टीवी, रेडियो और मोबाइल फ़ोन्स। न्यूट्रिशनल स्टेटस आप पूछोगे उनसे कि आप कैसे डाइट है आपका, क्या खाते हो, तो वो लोग प्योर वेजिटेरियन हैं, तीन बार दिन में खाना खाते हैं और ज़्यादातर हरी सब्जियां, कैबेज और पम्पकिन ले रहे हैं वो, गोभी, कद्दू। और एडिक्वेसी ऑफ न्यूट्रिशनल कंजप्शन कि उनका जो न्यूट्री न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जितने भी पोषक तत्व होते हैं वो डाइट में प्रॉपरली आ रहे हैं या फिर नहीं, तो न्यूट्रिशनल कंजप्शन उनका इनएडिक्वेट है। उसके बाद कुकिंग प्रैक्टिस और फूड स्टोरेज लिख लेना है आपको कि वो कुकिंग प्रैक्टिस में एलपीजी सिलेंडर जो है वो यूज़ कर रहे हैं, चूल्हा यूज़ कर रहे हैं और हाइजीनिक फूड स्टोरेज है। ये सब चीज़ें आपकी ऑब्जर्वेशन से ही आपको पता लग जाएगा कि जिस घर में आपकी ड्यूटी लगी है, जहाँ पर आपकी पोस्टिंग है और जो घर आपको प्रोवाइड हुआ है वो कैसा आपको ऑब्जर्वेशन से फाइंड आउट हुआ है। उसके बाद हम लोग इसमें हेड टू फुट एग्जामिनेशन कर लेते हैं पेशेंट का, जो भी आपको सिक पेशेंट लगता है, या फिर आप सब लोगों का घर में ये एग्जामिनेशन कर सकते हो, क्योंकि हमारे पास हमारा इंस्ट्रूमेंट वगैरह तो हम लेकर जाते ही कम्युनिटी में, हमारे पास स्फिग्मोमैनोमीटर होता है, थर्मामीटर होता है, तो ये चीज़ें तो आप सबकी वहाँ पे देख सकते हो उस घर के मेंबर्स की। तो इसमें head, ears, eyes, nose, mouth सबके बारे में हम लोग लिख रहे हैं, जिसमें कि सब कुछ ही उनका नॉर्मल है, ऐसी कोई उनको प्रॉब्लम नहीं है, बस उनका जो आइज़ है उसमें उनको हाइपरमेट्रोपिया की प्रॉब्लम है। हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है, जिसको कि पास का देखने में, पढ़ने लिखने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, जैसे अखबार नहीं पढ़ा जाता तो स्पेक्स लगाना पड़ता है। बाकी वो दूर का सब देख सकते हैं, टेलीविज़न देख लेते हैं और दूसरे काम कर लेते हैं। लेकिन जैसे सिलाई करना है, कढ़ाई करना है या फिर कुछ बारीकी का काम होता है और पढ़ने लिखने का वो प्रॉब्लम होती है जिनको, उनको हाइपरमेट्रोपिया होता है, तो इसमें स्पेक्स यूज़ होता है। मायोपिया में क्या होता है कि दूर का नहीं दिखता लेकिन पास का दिखता है। तो ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं आई की, इसको निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष भी कहते हैं हिंदी में। फिर उनका नोज़ ठीक है, माउथ में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक भी उनका रेंज ऑफ मोशन ठीक है। चेस्ट में उनका वीजिंग साउंड प्रेजेंट है क्योंकि देखो वो थोड़ा एज वाला भी पर्सन भी है, उनका सिक्सटी नाइन ईयर्स ओल्ड है वो, और वीजिंग साउंड जो है वो फाइंड आउट हुई है हमको जब हमने स्टेथोस्कोप से ऑस्कल्टेशन उनका किया। नेक्स्ट हमारा पेशेंट जो है वो क्या है, peptic ulcer का है, ये तो आपको पता ही है। तो उनका अब्डोमेन का जब इंस्पेक्शन किया तो हमने देखा कि वो अब्डोमेन डिस्टेंशन प्रेजेंट है, यानी उनका अब्डोमेन बाहर को बढ़ रहा है, बढ़ा हुआ है। और जब पैल्पेट किया तो एपिगैस्ट्रिक टेंडरनेस प्रेजेंट थी, यानी उनको एपिगैस्ट्रिक रीजन में छूकर दर्द हो रहा था जब हमने पैल्पेशन किया। ऑस्कल्टेशन में बाउल साउंड डिक्रीज थी। तो कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती है, peptic ulcer होता है, या तो उसमें बाउल साउंड बिल्कुल भी फाइंड आउट नहीं होगी, सुनेगी ही नहीं, या फिर बहुत ही कम सुनती है, ठीक है, डिक्रीज्ड बाउल साउंड। जैसे कि जब इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन की प्रॉब्लम में भी बिल्कुल ऑस्कल्टेशन जब आप करते हो स्टेथोस्कोप से तो बाउल साउंड बिल्कुल भी नहीं सुनाई देती है। तो कुछ एक ऐसी कंडीशंस होती हैं, because peptic ulcer की प्रॉब्लम थी इसीलिए हमने अब्डोमेन में उनकी अबनॉर्मलिटीज़ फाइंड आउट कर ली हैं। उसके बाद बैक जो है उनकी नॉर्मल है, उनको कोई बैक एक नहीं है, लॉर्डोसिस काइफोसिस कुछ भी नहीं है। और एक्सट्रीमिटीज़ में क्या है कि उनका जॉइंट पेन है और रेंज ऑफ मोशन प्रॉपर नहीं है। तो ऐसा क्या होता है कि जैसे एज हो जाती है, एज्ड पर्सन में अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम हो जाती है, जॉइंट पेन होने लग जाता है, तो वही उनको प्रॉब्लम है एक्सट्रीमिटीज़ में। नेक्स्ट है कि जेनिटल एरिया जो है उनका वो नॉर्मल है, क्लीन है, क्लियर है, उसमें कुछ ऐसी अबनॉर्मेलिटी नहीं है। फिर हमने उनके वाइटल्स भी चेक करने पेशेंट की, तो उसमें जो उनका टेम्परेचर, रेस्पिरेशन, पल्स, बीपी हमने चेक कर लेना है और उसकी नॉर्मल फाइंडिंग्स जितनी भी आपको फाइंड आउट हुई है पेशेंट की वैल्यू वो नोट डाउन कर लेनी है और अपना रिमार्क्स भी लिख लेना है कि इंक्रीज़ है, डिक्रीज़ है। उसके बाद मेडिकेशन हम लोग लिख लेते हैं। तो मेडिकेशंस में क्या होता है कि जो peptic ulcer के पेशेंट होते हैं उन्हें proton pump inhibitors चलाए जाते हैं, एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं, है ना, और बाकी पेन रिलीफ के लिए मेडिकेशंस दी जाती हैं। तो मेन यही होता है कि एंटासिड पेशेंट को दिया जाता है जिसमें कि pantaprazole आता है या फिर ओमेप्राजोल एक टैबलेट होती है वो है। तो पेशेंट को जो हमारे पेशेंट थे जो उन्हें टैबलेट वो यूज़ कर रहे थे, दे ले रहे थे, वो हमने लिख ली। pantaprazole, सुक्रालफेट, ये एक सिरप होती है, ये भी एंटासिड होती है, peptic ulcer में दी जाती है ये। और मेट्रोनिडाजोल एंटीबायोटिक है और पैरासीटामोल वो तो एस ओ एस यानी जब दर्द है तभी लेना है, बुखार है तभी लेना है, वरना तो नहीं लेना है।
तो ये ड्रग्स हैं, उनका डोज है, उनका रूट बताया गया है। तो वो घर पे ही रहते हैं, ओरली ले लेते हैं दवाइयाँ अपनी। फ्रिक्वेंसी बता लेनी है, ओडी यानी कि एक बार, टीडीएस तीन बार, बीडी दो बार, एसओएस जब नेसेसरी हो, जब भी ज़रूरत हो सिर्फ तभी देना है। एक्शंस बता देने हैं सारी दवाइयों के। तो मेन मैंने आपको बता ही दिया कि इसमें हम proton pump inhibitor तो देते हैं जिसको पीपीआई भी बोलते हैं, और एच टू ब्लॉकर्स जो कि हिस्टामिन टू ब्लॉकर्स होते हैं, इसमें क्या होता है रैनिटिडिन वगैरह की दवाइयाँ आ जाती हैं। इन्वेस्टिगेशन में हमारे पेशेंट का अल्ट्रासाउंड हुआ है एब्डोमेन का, और उनकी एंडोस्कोपी भी हो चुकी है पहले, तो वो हमने लिख लिया कि वो डन है। उसके बाद नर्सिंग डायग्नोसिस, तो कुछ नर्सिंग डायग्नोसिस यानी कि पाँच या छः आपको एनलिस्ट कर लेने होते हैं, जिसमें कि acute abdomen pain related to effect of gastric acid secretion या फिर कह लीजिए हाइपर एसिडिटी की वजह से उनको अब्डोमेन में पेन है। फिर दूसरा है imbalance nutrition, nutrition less body requirement related to pain associated with food. तो इसमें क्या होता है, खाना खाने के बाद कई बार पेट में दर्द हो जाता है, तो ये उन्हें इसलिए उनका जो न्यूट्रिशन पैटर्न है वो डिस्टर्ब हो गया है और उन्हें भूख भी कम लगती है। ये सब आप बता सकते हो इसमें। रिलेटेड टू एनोरेक्सिया भी आप इसमें लिख सकते हो चाहे तो। Disturb sleeping pattern related to abdominal discomfort, तो अब्डोमिनल पेन जब उनको डिस्कम्फर्ट होता है, पेन होता है, तो उनका स्लीप डिस्टर्ब होता है। फिर anxiety related to disease condition and treatment process. तो ये तो कॉमन सी बात है, जब भी कोई बीमारी हो जाती है तो हम लोगों को भी घबराहट होती है, एंग्जाइटी होती है, फियर होता है उसके रिलेटेड कि क्या ट्रीटमेंट होगा और अब मुझे पता नहीं क्या आ, कैसे मैं ठीक हो जाऊँ, कैसे ठीक होऊंगा, ये सब सोचते हैं पेशेंट। उसके बाद है deficient fluid volume related to prolong vomiting. जो peptic ulcer की प्रॉब्लम होती है इसमें वॉमिटिंग भी एक प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि वॉमिटिंग और नोजिया जैसी कंडीशन भी सामने आ जाती है peptic ulcer में। तो इस वजह से डेफिशिएंट फ्लूइड वॉल्यूम का नर्सिंग डायग्नोस हमने बना लिया। लास्ट में नॉलेज डेफिसिट का डायग्नोस है। इसको हम वन बाय वन करके एक्सप्लेन कर लेते हैं। तो ये नर्सिंग डायग्नोस थोड़े से आगे पीछे हो गए हैं। तो पहले आपको वैसे तो अक्यूट पेन का बनाना है, अक्यूट एब्डोमेन पेन का, लेकिन इसमें ये वाला पहले आ गया तो हम यही देख लेते हैं। डेफिशिएंट फ्लूइड वॉल्यूम का पहला डायग्नोस है, गोल है हमारा मेंटेन करना है फ्लूइड वॉल्यूम को। इंटरवेंशन हम करेंगे, पेशेंट का असेसमेंट करना है इंटेक आउटपुट का, उनको provide sips of water as as and when need, उनको जो वाटर के सिप्स से प्रोवाइड करना होता है धीरे धीरे। एंटी इमेटिक्स देनी है ताकि उनके जो वॉमिटिंग है वो रिड्यूस हो, ठीक हो जाए, उनकी ये तबीयत जो ख़राब हो रही है, उल्टी का मन है। डोमपेरिडोन होती है, ऑन्डेनसेट्रॉन जिसको एमसेट भी बोलते हैं ना, वो हम एडमिनिस्टर करेंगे, उनको देंगे अगर नीड है तो। और proton pump inhibitor भी देना है क्योंकि वो एंटासिड होता है। तो वैसे ही हम इसका इंटरवेंशन के बाद इम्प्लीमेंट करेंगे, यानी कि assessed the intake output and weight of the patient, यानी कि जो हमने प्लान किया था असेसमेंट का, पेशेंट को असेस करने का, वो हमने अब डन कर दिया है। तो वैसे ही पूरा हमने इम्प्लीमेंट करना है। लास्ट में इवेल्युएशन कर लेना है कि client's fluid volume status was improved, उनका जो fluid volume, deficient fluid volume था वो अब ठीक हो चुका है, इम्प्रूव्ड हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट डायग्नोस एंग्जाइटी का हमने बताया ही था, रिलेटेड टू डिजीज़ कंडीशन, तो उनका जो एंग्जाइटी है वो रिड्यूस करना है। फिर हम लोग इंटरवेंशन करेंगे, उनकी एंग्जाइटी का लेवल एसेस करना है। कैसे असेस करते हैं, जैसे फेशियल एक्सप्रेशन, उनका मूड चेक करके उनका एंग्जाइटी देखी जाती है। फिर वाइटल्स पेशेंट के देखने हैं, प्रोसीजर जो भी होगा वो एक्सप्लेन करना है, ठीक है। चाहे आप उनका टेम्परेचर ले रहे हो, चाहे आप उनका बीपी ले रहे हो, चाहे आप उनको कुछ भी प्रोवाइड करा रहे हो, चाहे नेल केयर कुछ भी कर रहे हो, उनको सब कुछ एक्सप्लेन करना होता है, ओके, ताकि वो एकदम क्लियर हो जाए, उनके जो भी डाउट्स हैं वो सब आपको क्लियर कर लेने होते हैं। प्रोवाइड साइकोलॉजिकल सपोर्ट, उनको साइकोलॉजिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना है, रीअश्योर करना है पेशेंट को, ओके। लास्ट में इवैल्यूएशन लिखना है कि जो क्लाइंट की एंग्जाइटी है वो रिड्यूस हो चुकी है, रिलीफ हो चुका है इससे। तो ये हमारा दूसरा डायग्नोस हो गया यहाँ पर। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट डायग्नोस है वो मैं आपको जूम करके अच्छे से दिखाती हूँ। तो ये पहला डायग्नोस है, वैसे तो ये आपको फर्स्ट में बनाना है, acute pain related to effect of gastric acid secretion. इसमें पेशेंट असेसमेंट भी हमने लिखा हुआ है, वैसे असेसमेंट भी आपको लिख लेना चाहिए, लेकिन अगर आप छोटा एनसीपी बनाना चाहते हो तो आप सीधे डायग्नोस लिखो, गोल, इंटरवेंशन, इम्प्लीमेंटेशन और इवेलुएशन। इसमें पेशेंट बता रहे हैं सब्जेक्टिव डाटा क्या होता है जो पेशेंट कंप्लेंट करता है। My patient says that I have abdominal pain and discomfort. Patient बता रहे हैं सब्जेक्टिव डाटा में उन्हें पेट में दर्द है। ऑब्जेक्टिव डाटा में हम ऑब्जर्व करते हैं कि by observation I found my patient have abdominal pain. Okay, तो डायग्नोस लिखा, गोल क्या है हमारा, to reduce the abdominal pain. Intervention and implementation में हम लोग क्या करेंगे, पेशेंट की कंडीशन को असेस करेंगे, उनको एडवाइस करेंगे कि आप नसेड्स जो दवाइयाँ होती हैं, non steroidal anti inflammatory drugs जो होती हैं उनको अवॉइड करना चाहिए, जैसे कि एस्प्रिन होता है ना, तो अवॉइड करने क्योंकि, क्योंकि क्या होता है कि इनके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और उनको स्मोकिंग करने के लिए, स्पाइसी फूड खाने के लिए अवॉइड करना है और ये सब बताना उनको, टेक मेडिकेशन रेगुलरली, बस फिर वही चीज़ें इम्प्लीमेंट करना है आपको प्लान करने के बाद अपना, और लास्ट में इवेलुएशन निकाल लेना है कि abdominal pain is reduced up to some extent. Next diagnose हमारा है, ओके, तो आप ये नोट कर लीजिए या फिर अगर टेलीग्राम ग्रुप में हो तो वहाँ से देख लेना।
फिर नेक्स्ट डायग्नोस हमारा है इम्बैलेंस न्यूट्रिशन का, जिसमें सब्जेक्टिव डाटा में पेशेंट कंप्लेंट कर रहे हैं कि I am suffering from anorexia nausea dyspepsia, यानी कि मुझे भूख नहीं लग रही है। तो हमने ये ऑब्जर्व किया कि पेशेंट के अब्डोमिनल ब्लोटिंग यानी फुलनेस है उनके अब्डोमेन में, उनको एनोरेक्सिया है और उनका जो वेट है वो भी कम है, कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। आपने नर्सिंग डायग्नोस लिख लिया इम्बैलेंस न्यूट्रिशन का। फिर आपने क्या गोल आपका बनेगा कि to maintain normal nutritional pattern, okay, goal बनेगा हमारा मेंटेन नॉर्मल न्यूट्रिशन पैटर्न। उसके बाद ये जो चीज़ें हैं ये, ये है इंटरवेंशन। तो हमारा इंटरवेंशन है कि हम पेशेंट को एनकरेज करेंगे ईट करने के लिए कि खाना वो खाओ जो आपको इरिटेट ना करे आपको स्टमक को। फिर स्नैक्स जो होते हैं वो बेड टाइम रात को नहीं लेना है सोने से पहले, और एक शेड्यूल मेंटेन करना है खाने के लिए। जो भी कोल्ड क्लियर लिक्विड फ्लूइड होते हैं, कलरलेस फ्लूइड होते हैं, वो ही आपको लेना चाहिए, जैसे कि नारियल पानी होता है और पानी है सिंपल नींबू पानी, ऐसे करके जो मतलब पीने लायक फ्लूइड्स होते हैं वो लेना है। बाहर के ड्रिंक्स नहीं लेने चाहिए, जैसे कोक हो गई, पेप्सी हो गई, ठीक है। ऐसे तो दिखाने के लिए बहुत अच्छा है ये, एसिडिटी ठीक करता है, लेकिन ये नहीं लेना चाहिए। वेट डेली चेक होना चाहिए उनका। और हाँ, avoid caffeine and carbonated drinks. Carbonated drinks ना यही होती है जो मैं आपको बता रही हूँ, जैसे कि स्प्राइट हो गया आपका, और जो बाहर बाज़ार में मिलते हैं ड्रिंक्स वो अवॉइड करने चाहिए। और फ्रेश फ्रूट्स के जूस जो होते हैं वो चाहे ले लो, पर ये बाहर के जो होते हैं कार्बोनेटेड जो हैं स्पेशली वो नहीं लेने चाहिए। इसके अंदर आपका माउंटेन ड्यूज़ आ गए, पेप्सी, कोका कोला, सब इसके अंदर ही आते हैं। उसके बाद फिर वही चीज़ें हम इम्प्लीमेंट कर लेते हैं। ये अब क्लियर हो गया, अब आपको दिख रहा होगा, ठीक है, हमने ये क्लियर हो गया यहाँ पे। फिर उसके बाद लास्ट में इवेलुएशन, ओके, कि nutrition pattern improved of the patient up to some extent, कुछ हद तक उनका जो न्यूट्रिशनल पैटर्न है वो अब इम्प्रूव हो चुका है, ओके। उसके बाद हेल्थ एजुकेशन, पेशेंट को हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करना है, वेट रिड्यूस के लिए बताएंगे, स्मोकिंग के अवॉइड करने के लिए कहेंगे, उनको अल्कोहल अवॉइड करने के लिए कहेंगे, जो टाइट क्लोथ्स होते हैं वो नहीं पहनना चाहिए ओवर अब्डोमेन, ठीक है। क्लोथ्स तो वैसे ही पहनने चाहिए ढीले ढीले, वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। उसके बाद उनको बोला है कि आप न्यूट्रिशनल डाइट लें, वेल बैलेंस डाइट लें, स्पाइसी फूड अवॉइड करें, एक्सरसाइज करनी चाहिए रेगुलरली, मेडिटेशन करना चाहिए, स्ट्रेस अवॉइड करना चाहिए। जो जो आपको ऐसा लगता है हेल्थ एजुकेशन में दे सकते हो आप, वो सब बताना उनको, ठीक है। सराउंडिंग क्लीन रखो, पर्सनल हाइजीन रखो अपना, ठीक है।
Avoid stress, do meditation, NSAIDs avoid करना है, रेगुलर चेकअप के लिए जाना है, मेडिसिन रेगुलर खाना है, ठीक है, फॉलोअप के लिए जाना है। तो ये था आज का ncp जो कि peptic ulcer पे था। ऐसा नहीं है कि आप कम्युनिटी में ही बनाओगे, ये जो नर्सिंग डायग्नोसिस है आपकी ये तो सब जगह चल जाएंगी, ठीक है। चाहे आप मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग का बना रहे हो ncp peptic ulcer का, ये डायग्नोस आप लिख लेना, फिजिकल एग्जामिनेशन बना लोगे आप, मेडिसिन आप लिख सकते हो इसमें से, है ना, सब आपका हो जाएगा। बाकी जो फॉर्मेट है वो मैं आपको बता रही हूँ कि फॉर्मेट कम्युनिटी का है, ठीक है। कम्युनिटी का जो ncp होता है ना, हम उसमें ये ज़्यादा चीज़ें ऐड नहीं करते हैं, सिर्फ घर का ज़्यादा इसमें ऐड होता है। घर का जो डाटा होता है ना हाउस का, वो हम इसमें ऐड करते हैं। इसमें ये पास्ट मेडिकल सर्जिकल हिस्ट्री ये ज़रूरी नहीं होता इतना, चीफ कंप्लेंट ये चीज़ पेशेंट की पूरी हिस्ट्री ये ज़रूरी नहीं है। फैमिली का आपको लेना होता है, क्या हाउस है, कहाँ पर है, कहाँ सी एच सी है, ये चीज़ें इसमें ऐड होती हैं। ओके, तो कोई अगर आप कमेंट मुझे करते हो कि गलत है ये फॉर्मेट, तो ये गलत नहीं है, ये कम्युनिटी का जो ncp का फॉर्मेट होता है वो डिफरेंट होता है हमारे मेडिकल सर्जिकल और पीडियाट्रिक वाले ncp से। Okay friends, thank you.